दोस्तों, बिहार में सरकारी नौकरी की बहार है, जैसा कि आप लोग को पता है, पहला भी हैशटैग चल रहा था रोजगार मतलब नीतीश सरकार। आइए पढ़ते हैं किस तरह की गवर्नमेंट जॉब आ रही है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, योजना एवं विकास विभाग में रिक्त पदों पर होगी भर्ती। योजना मंत्री ने दिया रिक्त पदों की पहचान करने का निर्देश। योजना एवं विकास विभाग में सारे रिक्त पदों पर बहाली होगी। राज्य सरकार इसकी तैयारी में जुट गई है। पिछले दिनों योजना एवं विकास मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव ने विभाग से रिक्त पदों की पहचान करने का निर्देश दिया है। उनके निर्देश के बाद विभाग ने इसकी कवायद शुरू कर दी है। विभाग में पिछले दिनों नब्बे योजना सहायकों की नियुक्ति की गई थी। इसके बाद भी बड़ी संख्या में पद रिक्त पड़े हैं। विभाग के साथ साथ विभाग से जुड़े निदेशालय और मौसम केंद्र के साथ साथ क्षेत्रीय दफ्तरों में रिक्त पदों की पहचान की जाएगी। इसके बाद उन पर नियुक्ति की प्रक्रिया प्रारंभ होगी। राजपत्रित पदों के लिए बिहार लोक सेवा आयोग को, जबकि अराजपत्रित पदों के लिए कर्मचारी चयन आयोग को अधियाचना भेजी जाएगी। आगामी नियुक्ति प्रक्रिया में ये पद शामिल होंगे। विभाग में अधिकारियों व कर्मियों की कमी से कई तरह की परेशानी हो हो रही है। लिहाजा विभाग ने नई नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की है। दरअसल विभागीय योजनाओं की निगरानी अब प्रखंड स्तर तक होने लगी है। यही यही नहीं, केंद्र द्वारा पिछड़े जिलों की विकास योजनाओं का विस्तार प्रखंडों तक हो गया है। अब पिछड़े प्रखंडों में विकास की विशेष योजनाएँ संचालित होगी। केंद्र सरकार ने बिहार के इकसठ प्रखंडों में इसमें शामिल किया है, को इसमें शामिल किया है। यहाँ पर देख सकते हैं बीपीएससी, एसएससी को भेजी जाएगी अधियाचना। दोनों जगहों पर आगामी नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल होंगे ये पद। विभाग में रिक्त पदों की पहचान कर नियुक्ति की जाएगी। अधिकारियों को इस संबंध में निर्देश दिया गया है कि ताकि सरकारी योजनाओं के संचालन में किसी तरह की परेशानी न हो। दोस्तों, विजेंद्र प्रसाद यादव, योजना एवं विकास मंत्री। अतिरिक्त योजनाएँ भी प्रखंडों में संचालित होगी, ये भी जान लीजिए। मुख्यमंत्री क्षेत्र विकास योजना के तहत कई अन्य योजनाओं को शामिल किए जाने से भी विभाग की जिम्मेदारी बढ़ गई है। यही नहीं, अब विधायकों, विधान पार्षदों को तीन की जगह चार करोड़ रुपए की राशि अनुशंसित करने की का अधिकार दिया गया है।
इसके बाद कई अतिरिक्त योजनाएं भी प्रखंडों में संचालित होंगी। तो बहुत बड़ी अपडेट है। तो अगर कोई देख रहे हैं, लुकिंग फॉर जॉब कैंडिडेट हैं, तो बने रहिए, क्योंकि योजना एवं विकास विभाग में रिक्त पदों पर बहुत जल्द बहाली होने वाली है, भर्ती होने वाली है। इस वीडियो को अधिक से अधिक दोस्तों शेयर कीजिए। जो भी ग्रुप आप यूज करते हैं कृपया ग्रुप में डालिए, क्योंकि जॉब अलर्ट है, जॉब के बारे में सभी को अवेयर होना चाहिए, है ना। वो भी सरकारी नौकरी है, रोजगार समाचार है। अधिक से अधिक शेयर कीजिए, वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल से जुड़िए और सब्सक्राइब कीजिए। इस तरह की इंपॉर्टेंट अपडेट, जॉब अलर्ट इस चैनल पे सौ समय आपको दी जाती है। जुड़िए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।